Hello friends, welcome to our YouTube channel let's crack it. Friends, हमने history of jammu and Kashmir के सीरीज़ स्टार्ट की है, lecture सीरीज़, और आज का जो हमारा टॉपिक होने जा रहा है वो चक डायनेस्टी जो है उस पे होने जा रहा है lecture. चक डायनेस्टी जो कश्मीर में आई थी। फ्रेंड्स, चक डायनेस्टी से पहले हम थोड़ा बैकग्राउंड पढ़ लेते हैं, चक डायनेस्टी कैसे जम्मू कश्मीर में आई। चक डायनेस्टी का जो टाइम पीरियड था वो बहुत कम, अराउंड 25 ईयर था। 1561 और 1586 इनका टाइम पीरियड था पूरी डायनेस्टी का। और ये जो है गिलगित, गिलगित हंजा से आए थे, गिलगित हंजा एरिया से शाहमीर के टाइम पे ये आए हुए थे यहाँ पे कश्मीर में। और इसके जो फाउंडर थे वो गाजी शाह चक थे, जिन्होंने चक डायनेस्टी को फाउंड किया था। गाजी शाह के चक, गाजी शाह चक के बेटे हुसैन शाह चक थे। गाजी शाह चक का कोई ज़्यादा लंबा रूलिंग पीरियड नहीं रहा। उसके बाद उनके, उनका थ्रोन जो है वो असेंड किया हुसैन शाह चक ने। हुसैन शाह चक के टाइम पे एक जो सेक्रेटरियन कॉन्फ्लिक्ट था वो उनके टाइम पे हुआ था। ये ऐसे कॉन्फ्लिक्ट था जो मुस्लिम्स के जो दो जो फ़िरके हैं, सुन्नी और शिया के बीच में जो ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ था उस टाइम पे, ये इनके टाइम पे हुआ था कश्मीर में। क्योंकि जो चक थे ये शिया थे और जो कश्मीर की जो पॉपुलेशन थी वो सुन्नी थी, और जो उनके रूलर जो आ रहे थे वो सारे शिया आ रहे थे, तो उनकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था। उसके बाद हुसैन शाह चक के बाद उनके भाई अली शाह चक आए कश्मीर में नए रूलर, जिनका टाइम पीरियड था 1570 से लेके 1578 एडी तक, जिन्होंने कोशिश की सेक्रेटरियन कॉन्फ्लिक्ट को कम करने की। उन्होंने मुबारक भाई हकी को, जो एक सुन्नी थे, उनको अपना चीफ मिनिस्टर बनाया, सीएम बनाया, उनको चीफ मिनिस्टर बनाया और इस कॉन्फ्लिक्ट को कम करने की कोशिश की, लेकिन हुआ तो नहीं। उनने जस्ट कोशिश, कोशिश की थी कि इस कॉन्फ्लिक्ट को कम करे। अली शाह की डेथ हो गई थी पोलो खेलते, जिसको चुगान भी कहते हैं। ऐसे ही एक और रूलर की डेथ हुई थी जो स्लेव डायनेस्टी के थे, कुतुबुद्दीन ऐबक, ऐबक जो थे, उनकी भी डेथ हुई थी पोलो खेलते, जो इंडियन हिस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखते हैं। और उसके बाद जो है अली शाह चक की जो कब्रिस्तान है, कब्र है, वो श्रीनगर में है। उनकी डेथ 1578 एडी में हुई थी और उनको श्रीनगर में दफनाया गया। उसके बाद इनका सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर था चक डायनेस्टी का, वो यूसुफ शाह चक थे, जिन्होंने रूल किया कश्मीर में 1579 से लेके 1586 एडी तक। ये इस डायनेस्टी के सबसे इम्पॉर्टेंट रूलर थे। अगर किसी भी डायनेस्टी के तीन रूलर्स हमेशा याद रखने चाहिए फ्रेंड्स, एक उनका जो फाउंडर जो हो उसको, उसके बाद लास्ट रूलर को, और जो सबसे इम्पॉर्टेंट रूलर हो, इन तीन रूलर्स को हमेशा किसी भी डायनेस्टी के जो है उनको हमेशा याद रखना चाहिए कि ये तीन रूलर्स। और इस डायनेस्टी के जो आ, सबसे इम्पॉर्टेंट रूलर थे वो आ, यही थे, यूसुफ शाह चक।
यूसुफ शाह चक ने हब्बा खातून से शादी की। हब्बा खातून का नाम जूनी भी उन्हें उन्हें कहा जाता है, नाइट एंजल भी कहा जाता है ऑफ कश्मीर, पीजेंट पोइटस, वो बहुत अच्छी पोइटस थी, बहुत अच्छी पोइटस थी, उनको ये नाम से भी पुकारा जाता है। हब्बा खातून गुलमर्ग की रहने वाली थी और इनके टाइम पे अकबर ने अटैक किया किसके साथ मिलके, राजा भगवान दास के साथ मिलके इन पे अटैक किया यूसुफ शाह चक पे। यूसुफ शाह चक उस टाइम उनने सरेंडर कर दिया और उनको जेल में डाल दिया गया, बिश्वाक जेल बिहार में उनको वहाँ पे डाल दिया गया और उसके बाद इनकी डेथ हो गई 1592 में, उसी जेल में, बिश्वाक जेल में ही इनकी डेथ हो जाती है। और जो यूसुफ शाह चक थे वो लास्ट इंडिपेंडेंट रूलर थे कश्मीर के, मुस्लिम रूलर जो थे, लास्ट इंडिपेंडेंट मुस्लिम रूलर थे कश्मीर के। और इनकी कब्र जो है वो भी बिहार में ही फिर इनको दफनाया गया था और बिहार में ही इनकी कब्र है। हब्बा खातून की जो कब्र है वो अथवजन में जो है एक जगह है, वहाँ पे उनकी कब्र है और उनको वहाँ पे दफनाया गया है हब्बा खातून को। लेकिन कश्मीरी जो थे उनने बाद में लड़ाई की अकबर के ख़िलाफ़ और उन्होंने उसी के, उनके ही बेटे यूसुफ शाह चक के बेटे याकूब शाह चक को ही अपना नया रूलर बनाया, जिनका टाइम पीरियड था 1586 से 1589 एडी तक। उन्होंने उसको रूलर बनाया और वो ही उनने थ्रोन असेंड किया। अकबर ने फिर से अटैक किया याकूब शाह चक पे, कासिम शाह, कासिम मीर के साथ मिलके अकबर ने अटैक किया और इन्होंने उस टाइम पे कश्मीर को पूरी तरीके से कॉन्कर कर लिया और अपना रूल यहाँ पे कश्मीर में स्टार्ट कर दिया और मुग़ल रूल पूरी तरीके से कश्मीर में स्टार्ट हो गया। जो याकूब शाह चक का जो टॉम्ब है ये नंदला नालंदा नालंदा में है, नालंदा में है। ये अभी टोटली डिसरिपेयर, इसकी कोई बहुत खस्ता हालत है और अनप्रोटेक्टेड है, इस पर कोई प्रोटेक्शन नहीं है और ये अभी बिल्कुल अनरिपेयर है। इनकी जो टॉम्ब है यहाँ नालंदा में है, कश्मीर में। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें और और भी आने वाले कश्मीर हिस्ट्री के और जम्मू हिस्ट्री के भी जितने भी लेक्चर हैं उनके लिए बेल आइकॉन को प्रेस करें और ताकि हमारी जो भी आने वाली वीडियो हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। Thank you friends.